Good morning students, seventh standard, chapter six, degree of adjectives. Adjective के बारे में आपने स्टूडेंट्स पिछले चैप्टर में पढ़ा था। अब हम आपको एडजेक्टिव की डिग्री बताएंगे। एडजेक्टिव की तीन डिग्रियां होती है, positive, comparative and superlative degree. Regular adjective make their comparative and superlative degree from E R. जिसके लास्ट में ई आर होता है वो कंपैरेटिव में और ई एस टी होता है वो सुपरलेटिव में। ये किन के लिए? रेगुलर एडजेक्टिव के लिए। आपने स्टूडेंट्स ये जितनी भी बॉक्स बनी हुई है सारे के सारे आपने अपनी नोटबुक के अंदर नोट करने हैं, जैसे बोल्ड, बोल्डर, बोल्डेस्ट, ठीक है। Some adjective are added with only R and S T to make comparative and superlative degree. Okay, some adjective are added with a consonant plus E R, able, abler, यहाँ पे fat, fatter, comparative consonants plus S T, fat यहाँ पे फैटर, डबल कर दिया कॉन्सोनेंट को और फैटेस्ट डबल कर दिया। Okay, some adjectives and, uh, add E R and E S T to, uh, form the comparative and the superlative degree by replacing the last letter. कईयों में हटाना होता है, जैसे ड्राई में वाई को हटा दिया और आई ई आर लगाया, ठीक है, वाई को चेंज कर दिया, drier, driest. If an adjective has two or more than two syllables, we use more or most to form the comparative and superlative degree. Active, more active, most active. Beautiful, more beautiful, most. ये भी आपने करने हैं, नोट करने हैं इसके अंदर। इर्रेगुलर एडजेक्टिव, इर्रेगुलर एडजेक्टिव्स में क्या है कि ना तो ही इनमें हम ई आर या ई एस टी ऐड करते हैं, ना ही हम मोर या मोस्ट का यूज़ करते हैं। इनमें क्या होता है कि इनका वर्ड ही अलग होता है। Good, better, best, bad, worse, worst, little, less, least. आ रही है बात समझ में आपको स्टूडेंट्स कि इनका वर्ड ही अलग हो जाता है, ये भी आपने नोट करना है। Fill in the blanks with the correct option. He has become a person after leaving that gang of mischiefs. अब यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है, बिकम ए बेटर पर्सन, ठीक है, उनसे अच्छा बन गया, तो कंपैरिजन के लिए यहाँ पे बेटर का यूज हमने किया है। The man was attacked with a object. Simple है कि आदमी ने अटैक किया है, शार्पेस्ट नहीं है, साथ नहीं है। देखो अब मैं थोड़ा सा आपको और बताता हूँ, जहाँ पे then आए मोस्टली आपको क्या करना है, वहाँ पे E R so comparative degree का यूज़ करना है। जहाँ पे दे आए वहाँ पे आपने एस टी सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करना है। He is the longest girl, sorry she is the longest girl, ही तो बॉय के लिए longest boy. Okay, have a good day.